हे गर्ल्स, आज मैं आपको मेकअप रिमूव करना बताऊंगी, वो भी विदाउट makeup remover. आप मेरे फेस पे देख सकते हो कि foundation, concealer, highlighter, contours, lipstick, हर एक चीज़ अच्छे से लगी हुई, आई शेडो तक, आईलाइनर। अब आपको ये कैसे रिमूव करना है, इसके लिए मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगी makeup remover के अलावा। देखिए, सबसे पहले तो आपके पास ये वैसलीन होना चाहिए। अगर आपके पास वैसलीन नहीं है तो आपके पास ये कोकोनट ऑयल होना चाहिए। मेरे पास ये पतंजलि का है, आप कोई भी कोकोनट ऑयल ले सकते हैं। एंड थर्ड, मेरे पास ये ग्लिसरीन है। अगर आपके पास इन तीनों में से कोई भी एक होगा तो आपका काम चल जाएगा। सबसे पहले मैं अपने बालों को पीछे कर लेती हूँ ताकि मेरे बाल मुझे डिस्टर्ब ना करें। फिर यहाँ पर मैंने वैसलीन को अपने फेस पर ऐसे ऐसे लेकर के अप्लाई कर लेना है। आप सिंपली वैसलीन को रब करके मेकअप रिमूव कर सकते हो। एंड अगर आपके पास वैसलीन नहीं है तो सेकंड आप इन इसी तरीके से ग्लिसरीन को लीजिए, इसको थोड़ा सा लेकर के अपने पाम पे रब करिए। उसके बाद अपने फेस पर लगा करके सर्कुलर मोशन में मसाज करने के बाद आपको अपना मेकअप रिमूव कर देना है। लेकिन आज मैं आपको, अगर आप चाहें तो इन दोनों को मिक्स करके भी लगा सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी स्किन में अच्छा मॉइस्चर जाएगा और आपका मेकअप ईजिली रिमूव होगा। फिर वैसलीन को ही अपने लिप्स पे भी इसी तरीके से लगा लेना है ताकि आपकी लिपस्टिक बहुत ईजिली आउट हो सके, क्योंकि यहाँ पे मैंने मैट और लिक्विड लिपस्टिक लगाई थी जो कि जल्दी हटती नहीं है लिप्स से। लेकिन आप देखिएगा कि ये कितनी जल्दी हट जाएगी आज। फिर इन सबको लगा करके अपने फेस पे एक अच्छे से मसाज देनी है आपको, सर्कुलर मोशन में हर एक एंगल से आपको मसाज देनी है। आपने जहाँ जहाँ मेकअप लगाया है, क्योंकि आपको अच्छे से पता है कि ये एच डी मेकअप मैंने यूज़ किया हुआ था। देख सकते हैं मेरे हाथों में मेकअप रिमूव होकर आ गया है। अपने आईज़ पे, अपने आईब्राउज पे, अपने नेक पे, हर एक जगह अच्छे से आपको मसाज कर लेना है ताकि आपका मेकअप अच्छे से रिमूव हो सके। अब इसे हटाने के लिए फ्रेंड्स हमारे पास होना चाहिए टिश्यू पेपर। अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप कॉटन से भी इसे पोंछ सकते हैं। अगर आपके पास कॉटन भी नहीं है तो आप एक टॉवल को गीला करके भी अपने मेकअप को हटा सकते हैं। यहाँ पे मैं कॉटन यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए लिपस्टिक कितनी ईजिली रिमूव हो गई है फ्रेंड्स। और मैं आपको टिश्यू से भी रिमूव करके दिखा दूंगी अभी थोड़ी देर बाद। यहाँ से आप कॉटन से अपने आईब्राउज, अपने आईज़ मेकअप को रिमूव करेंगे तो बहुत ज़्यादा ईजिली ये रिमूव हो जाएगा। एंड मैंने आपको बताया अगर आपके पास टिश्यू कॉटन नहीं है तो आप किसी भी कॉटन को गीला करके उससे आप अपना मेकअप रिमूव करेंगे, आसानी से हट जाएगा। अब चलिए मैं आपको टिश्यू से रिमूव करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, आपको कैमरे में शायद ना दिख रहा हो, बट सारा मेकअप एक बार में ही बहुत ईजिली बहुत ईजिली रिमूव हो जाता है। आपको दोबारा कुछ इसमें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस जहाँ जहाँ आपने अपना मसाज दिया था वहीं वहीं आपको अच्छे से अपने नेक पे, अपने आईज़ पे, अपने चीक्स पे अच्छे से टिश्यू पेपर से सारा मेकअप रिमूव कर लेना है। एंड रिमूव करने के बाद फ्रेंड्स आपको फेस वॉश कर लेना है। आपका कोई भी जो आप डेली यूज़ वाला फेस वॉश है उसे यूज़ कर सकते हैं। एंड फेस वॉश करने के बाद आपको मॉइस्चराइज़र लगाना बिल्कुल नहीं भूलना है। ये मेरा निविया का मॉइस्चराइज़र है, मैं यही यूज़ करती हूँ। तो अब आपको अच्छे से इसे सर्कुलर मोशन में अपने स्किन में हाइड्रेटिंग करने के लिए मसाज कर लेना है। अगर आपके पास कोई मॉइस्चराइजिंग क्रीम नहीं है तो अगेन आप वही नारियल का तेल भी लगा सकते हैं ताकि आपकी स्किन मॉइस्चराइज हो जाए, क्योंकि इतने सारे मेकअप के बाद आपकी स्किन को रिलैक्स चाहिए होता है, तो उसके लिए आपको मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एंड फ्रेंड्स, अपने लिप पर लिप बाम या फिर वैसलीन या कोई भी लिप केयर लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने लिप्स को भी अच्छे से आपको मॉइस्चराइज़ कर लेना है, फिर ही आपको सोने जाना है। एंड फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी मेरी आज की ये टिप्स एंड मेरा मेकअप, ये वाला मेकअप लुक देखने के लिए आप मेरे चैनल पे जाकर के विजिट कर सकते हो, आप ये वाला लुक देख सकते हो। Friends, bye.